यह महिलाई आई है आज अब जो मैं कहने जा रहा हूँ पुर्शों को अच्छा नहीं लगेगा मगर मैं साफ बोल देता हूँ गुस्सा मत होना मुझसे गुस्सा नहीं होना है देखिए 21 मी सदी में आप बाहर जाके 18 गंटा काम करते हो खेतों में काम करते हो मजदूरी करते आपको भी पैसा मिलता है महिलाओं को भी पैसा मिलता है मगर अगर आप आठ गंटा बाहर काम करते हो और यह आठ गंटा भी बाहर काम करती है तो यह फिर आठ गंटा घर में भी काम करती है खाना पकाती है हिंदूस्तान के बविश्य की देखबाल करती है बच्चों को सरकार इंडिया गड़ बंदन की सरकार पहली बार दुनिया में पहली सरकार होगी जो इन महिलाओं को यह जो घर में काम करती है आठ गंटे जो भविश्य की देख्माल करती है उसके लिए पैसा देने जा रही है अभी ताली बजाई है जब मैं बताऊंगा कितना पैसा फिर देखना ताली कैसे बचती है तो महिलाओं के लिए तीन काम होएंगे सबसे पहला काम जिसको हम महालक्ष्मी योजना कहते हैं इसमें हमने लक्ष्मी नाम इसलिए लिखा है क्योंकि हम सीधा बैंक अकाउंट में पैसा डालने जा रहे हैं हिंदुस्तान के सब गरीब परिवारों की लिस्ट बनेगी सारे के सारे गरीब परिवारों की लिस्ट बनेगी कोई भी जात हो किसान का परिवार हो मजदूर का हो छोटे व्यापारी का हो जो भी है अगर वो गरीबी रेका से नीचे है करोनों पर रुपा मिश्राजी, रुपा मिश्राजी जैसे करोणों महिलाओं के नाम लिखे जाएंगे और फिर साल के एक लाक रुपिया हर बैंक अकाउंट में जाएगा। उसे हिंदुस्तान की सरकार 8500 रुपे डालेगी। अगले महिने जून में देखेंगी, चलो एक तारी को देखतें क्या हुआ, 8500 रुपे खटाक जून में, जुलाई में, अगस्त में, सप्टमबर में, डिसमबर, नुवेबर, हर महिने एक तारी को 8500 रुपे, साल के एक ला को बना पयसा है. अदानी को बिना मजदी, बिना कुछ 10000 करोड रुपे देते हैं तो विकास हना है। गरीबुक को पैसा दो आज़ाइयो और अरव पतियों हो पैसा हना, अधरी आज़ाहन दो के लिए हमाट को देने जारे हैं। तो यह हो गया। पहला किनमلا भीलाय मालग चुश्मी योजना को गरोनों महिलाओं को लाखपती बनाने वाली योजना अब जैसे मैं आप यह बोल रहा था तो मैं देख रहा हूं यहां पर युवा करे हैं यह मेरी और देख रहे हैं कहने भाया आपने एक लाघ रुपय मतलब महिलाओं को पड़ा दिया आपने भाया क्योंकि पैसा तो आप देते हो, GST जितनी आप देते हो उतनी अधानी देता है, आप शट करिपते हो, GST देते हो, पेट्रोल भटते हो, GST देते हो, पकोड़े गाते हो, GST देते हो, पैसा आपका, सीधा आपके जेव से जाता है, अधानी के जाता है, अम्बानी के जाता है, अच्छा एक बात बताओ, आपने आपने नरेंद्र मोधी जी की अधानी और अम्बानी के साथ फोटो ते देखिए ना, देखिए ना, सूट में मोधी जी, अधानी जी, अम्बानी जी, राम मंदर में, देखिए तो है ना, मगर नरेंडर मोजी जी के मुट से अपने अधानी शब्ध अधानी सप्थ अधानी शब्धी सुना नहीं क्यों नहीं है कि मेरी फोटो किए उंको अधानी विद्ध तो अब युवा को बेरोजगार कर दिया, पकोड़े बनवा दिये, और इस मीटिंग में युवा मेरी ओर देख रहे हैं, ये एक लाग रुपए हमारी बेहनों को दे रहा है, माताओं को दे रहा है, हमारा क्या होगा, अब मैं वह आपको बताता हूँ, क्या होगा, अर अब आपनी कमपनी में, अपने पिता के कमपनी में जाकर अपरेंटेशिप करते हैं, 6 महीने की नौकरी करते हैं, एक साल की नौकरी करते हैं, अच्छा खासा पैसा मिलता है, ट्रेनिंग होती है, उसके बाद, उसके बाद, उनको पर्मनेंट नौकरी मिलती है, तो एक प्रकार स जब अधानी या अंबानी अपने बेटे को जोब मार्केट में डालना चाता है तो उसका तरीका अप्रेंटिशिप होती है पहली नोकरी होती है कभी-कभी वो 6 महीने की होती है, 1 साल की होती है ये मौका हिंदुस्तान के बेरोज़गार युवाओं को नहीं मिलता आप बटकते रहते हो आगे पीछे सरकों पे तो अब इंडिया की सरकार दुनिया की पहली सरकार होगी सुनो, दुनिया की पहली सरकार होगी जो हर ग्रेजुएट को हर डिप्लोमा होल्डर को अप्रेंटिशिप का अधिकार देने जा रही है अप्रेंटिशिप का मतलब पहली नौकरी पकी योजना होगा क्या सारे ग्रेजुएट्स, डिप्लोमा होल्डर्स को अधिकार मिलेगा आप सरकार से एक साल की ग्यारंटी की नोकरी मांग सकते हो आपको एक साल की ट्रेनिंग मिलेगी पहतरीन कंपनियों में प्राइवेट सेक्टर की कंपनियों में HL, PHEL Indian Oil, Public Sector की कंपनियों में, सरकारी offices में, सरकारी हस्पतालों में, सरकारी colleges और universities में आपको एक साल की पकी नोकरी मिलेगी, ट्रेनिंग मिलेगी और एक लाख रुपिया आपका साल का बैंक अकाउंट में डाल दिया जाएगा 8500 रुपए महीने के एक लाख रुपए साल के करोणों महिलाओं को मिलेगे और वो ही काम करोणों बेरोजगार युवाओं को मिलेगा हमारा क्या होगा, आपका तर्जम आप होगा और आपको गैरंटी कानूनी MSP मिलेगी बाई और मैंनों 30 लाख सरकारी वेकंसी हैं, नरेंद्र मोधी चीप प्राइबर्टाइज करते जाते हैं धेकेदारी प्रता उन्होंने लागू कर रखी है आप सबका उन्होंने जो आपका हक बनता है वो छीन रही है यह जो 30 लाख नोक्रियां खाली पड़ी है हमने कैल्क्यूलेट किया, हमने निकाला है आकड़ा इनको हम 6 महीने के अंदर आपके हवाले कर देंगे रही बात अगनिवीर की यहां से लोग सेना में जाते हैं जातें नहीं जातें सबसे जादा भिंट से अब देखिए नरेंद्रeleri जी ने क्या किया दो तरीके के जवान बना दिये एक जवान जिसको पेंशन मिलेगी जिसको कैंटीन मिलेगी जिसको अच्छी ट्रेंडिंग मिलेगी और दूसरा जवान जिसको ना कैंटीन मिलेगी ना पेंशन मिलेगी ना सथीक सैलरी मिलेगी एको अगनिवीर कहते है और दूसरा नॉर्मल जो जवान होता है वो है अब आप सोचिए दो लोगों को आप यूद में भेज रहे हो एक से आप कह रहे हो कि देखो भाईया, अगर आपको कुछ हुआ तो हम हिंडुस्तान की सरकार और हिंडुस्तान की सेना, आपके परिवार की रक्षा करेंगे आपके बच्चों की रक्षा करेंगे और जो भी सुविधा आपको चाहिए आपके परिवार को हो सुविधा जिस भी सुविधा की जरूरत होगी वो आपको मिलेगी और दूसरे जवान से कह रहे हैं कि भाईया देखो अगर आपको कुछ हुआ तो आपको कोई पेंशन नहीं मिलेगी कोई मदद नहीं मिलेगी आप शहीद हो गए तो हो गए वाकि सब छोड़ो आपको शहीद का दर्जा भी नहीं मिले अब सोचो सेन में क्या होने वाला है उस साइट चीन खड़ा है चीन के जवानों को पांच साल की ट्रेनिंग मिल रही है वहाँ पे सब को पेंशन मिलता है उनका कुछ हुआ तो उनकी सरकार उनकी देखबाल करेगी और यहां हमारा जवान जो यहां बिंट से जाएगा उससे कहेंगे देखो भईया तुम शहीद हो जाओगे तो तुमारे परिवार को कोई नहीं देखने वाला या वो ठीक से लड़ेगा तो यह नरेंद्र मोधी जी ने सेना का अपमान किया है और भाईयों बैनों आप हैरान हो जाओगे कि सेना अगनी भी नहीं चाहती है सेना अगनी भी नहीं चाहती जर्म नरेंद्र मोधी चाहता है और थोपतिया उपर कि भाईया पीएओं ने निन्ने लिया है दो तरीके के शहीद होंगे चार साल बाद तीन चोथाई लोगों को भगा दिया जाएगा एक चोथाई को रखा जाएगा और अगर वो जो तीन चोथाई है अगनी वी रहें अगर उनको भोली लग गई शहीद हो गए तो हो गए कोई शहीद का दर्जान निम्हें ये नरेंद्र मोधी सोच है मीडिया वाले कभी न उठाएगे ये कोविड पर थाली बजाने की बात करेंगे मगर ये जो मैं आपको कह रहा हूँ ये कभी न उठाएगे आप जानते हो कहने की सरोथ भी नहीं है धेकेदारी प्रखा अगर आप पिछणों को देखो गलितों को देखो आदिवासियों को देखो गरीब जनरल कास को देखो बड़ी बड़ी कंपनियों में आपको यह लोग नहीं दिखेंगे अदानी की मैनेजमेंट की लिस्ट निकालो मुझे एक गरीब जनरल कास का दिखा दो एक गलित एक आदिवासि एक पिछणा मुझे एक नाम देदो मान जाओंगा है नहीं नहीं मजदूरी करते हैं चब ची करता है निकाल के देते हैं कोई सोशल सेक्राइटी नहीं कोई पेंचन नहीं कोई वर्निंग नहीं कुछ नहीं चेरा अच्छा नहीं लगा तो जाओ मर जाओ एसे देश थोड़ी चलेगा तो मजदूरों के लिए आज आपको 250 रुपए मिलता है मन रेगा में सरकार आने के बाद 400 रुपए हो जाएगा आश्या और अंगनवारी में जो महिलाएं काम करती हैं आपकी आंगनी डुगनी हो जाएगी और यह जो ठेकेदारी प्रता है पब्लिक सेक्टर में सरकारी ओफिसेज में जहां किसी को भी एक दिन में निकाल के बाद भेग सकते हो इसको हम खतम करने जा रहे हैं अगर नुकरी मिलेगी सरकार में पब्लिक सेक्टर में मलेगी तो इज़त के साथ मिलेगी पेंशन के साथ मिलेगी रिस्पेक्ट के साथ मिलेगी तो यह हम आपके लिए करने जारे हैं देखिये